तो दोस्तों COTTON CANDY के बारे में आपने सुना होगा, कई सारे लोगों ने COTTON CANDY खाई होगी, देखा तो ज़रूर से होगा ही होगा। तो इस तरीके से पिंक कलर की ये COTTON CANDY बनाई जाती है जिसमें यहाँ पर शुगर वगैरह का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब होता दोस्तों यहाँ पर यह है कि COTTON CANDY को लेकर एक बवाल मच गया देश में पिछले दो से तीन दिनों के अंदर। तो हुआ क्या, ये आप देख पाओगे मनी कंट्रोल का आर्टिकल है कि क्या वाकई में जो COTTON CANDY है वो CANCER कर सकती है। और केवल मनी कंट्रोल का आर्टिकल नहीं दोस्तों, यहाँ पर आप देखो नौ घंटे पहले द हिंदू ने पब्लिश किया, टाइम्स ऑफ इंडिया, बीबीसी, सीएनबीसी, सब जगह पर इसकी चर्चाएँ हो रही हैं। तो अभी यहाँ पे जो फूड सेफ्टी ऑफिशियल्स हैं वो COTTON CANDY जो तमिलनाडु के अंदर मिल रही है उसको और डिटेल से मॉनिटर भी कर रहे हैं, देख रहे हैं इसके बारे में। तमिलनाडु और पुडुचेरी के अंदर दोनों ही जगह पर दोस्तों इन COTTON CANDY के ऊपर ऑलरेडी बैन लगा दिया गया है, इसको रोक दिया गया है। अब ये पूरा मैटर क्या है ये मैंने आपको समझाया, लेकिन अब एक मेन पॉइंट या मेन कारण जिसकी वजह से इन COTTON CANDY को बैन किया गया वो क्या है? तो दोस्तों वो ये है कि COTTON CANDY के अंदर जब टेस्टिंग की गई तो ये पाया गया कि इसमें एक केमिकल प्रेजेंट है जिसका नाम है RHODAMINE-B। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, ध्यान रखना, RHODAMINE-B करके क्वेश्चन आपसे बन सकता है, हाल ही में न्यूज में है, ये क्या है ये आपसे पूछा जा सकता है। तो ये केमिकल दोस्तों इस COTTON CANDY में पाया गया। अब ये RHODAMINE-B क्या है? एक वाटर सोल्यूबल केमिकल कंपाउंड जो पानी में मिल जाए। वैसे इसको अगर आप देखोगे तो पाउडर फॉर्म में आता है, ये थोड़ा सा यहाँ पे पाउडर फॉर्म में देखने को मिलेगा, लेकिन वाटर के कांटेक्ट में आते ही ये एकदम से पिंक कलर का हो जाता है। एक केमिकल है ये जिसका यूज कर रहे हैं हम अपने कपड़े वाली इंडस्ट्रीज के अंदर, उसमें कलरिंग करने के लिए, पेपर में, लेदर इंडस्ट्री में, पेंट की इंडस्ट्रीज में दोस्तों इस केमिकल का यूज किया जाता है, क्योंकि ये एज अ कलरिंग एजेंट काम करता है। इसी COTTON CANDY के अंदर जो RHODAMINE-B यूज हुआ है उसका यूज कर रहे हैं। तो RHODAMINE-B क्या है, कितना खतरनाक हो सकता है, ये आपने जाना। अब दोस्तों कुछ और हमारे पास में रिसर्चेस हैं। ये जो डेटा आपके सामने है ये एफएसएसआई की वेबसाइट का पूरा का पूरा डेटा है। तो यहाँ पर बात यह की गई है, जैसे मैं आपको बता ही चुका हूँ, तमिलनाडु के अंदर, चेन्नई के अंदर जो मरीना बीच है वहाँ से एक COTTON CANDY के कुछ सैंपल उठाए गए और सैंपल उठाने के बाद उनको लैब में ले जाकर जांच की। तो जांच करने पर पाया गया इसमें RHODAMINE-B नाम का एक केमिकल प्रेजेंट है। और लैब ने दोस्तों यहाँ पर यह कहा कि जो ये COTTON CANDY है ये हमारे फूड को लेकर जो एक्ट है 2006 का, इसके अनुसार कहीं ना कहीं ये COTTON CANDY बहुत ही घटिया और असुरक्षित है। ये बात खुद यहाँ पर एक एक्ट के माध्यम से मेंशन कर दी गई।
और हमारे देश में तमिलनाडु पहला राज्य बन चुका है जिसने COTTON CANDY के ऊपर बैन लगाया। ठीक है, अब दोस्तों कई बार क्या होता है, जैसे मैंने बोला इसके अंदर में RHODAMINE-B प्रेजेंट है और इसी RHODAMINE-B का यूज़ किया जाता है कई सारे और भी प्रोडक्ट्स के अंदर में। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ पर रिसर्च के अंदर बताया गया, बाजार में आप देख पाओगे वो शकरकंद जिसको स्वीट पोटैटो बोलते हैं वो भी मिलते हैं। अब कई बार आपने देखा होगा स्वीट पोटैटो बहुत ही ज़्यादा गुलाबी कलर के हैं, बहुत ही पिंक कलर के। और जो हमारा ये food safety and standard authority of India है, इन्होंने इस स्वीट पोटैटो को लेकर भी एक चेतावनी जारी कर दी है कि जो ये इतना ज़्यादा पिंक कलर का नज़र आ रहा है ना, इसके पीछे रीज़न ये है कि इसमें केमिकल प्रेजेंट है, वो है रोडामाइन। और उसके बाद इस शकरकंद को यहाँ पे गुलाबी गहरा रंग देने के लिए इसी रोडामाइन का यूज़ किया गया है। और एफएसआई ने इस शकरकंद के अलावा गाजर, लाल मूली और स्ट्रॉबेरी को लेकर भी यहाँ पर एक चेतावनी जारी की है कि इनमें भी केमिकल होने की आशंका होती है, तो इसको एक बार चेक कीजिएगा। खाने पीने की जो कोई भी चीज़ है इसमें अगर आप देखोगे तो सिंथेटिक कलर का भी इस्तेमाल लंबे समय से हो रहा है। स्पेशली जो यहाँ पे अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड्स होते हैं उसमें इन कलर का यूज़ किया जाता है। अब होता यहाँ पर यह है दोस्तों कि इन प्रोडक्ट्स के अंदर में कई बार प्रिजर्वेटिव्स यूज़ करते हैं ताकि ये प्रोडक्ट खराब ना हो, लंबे समय तक चले। उसके लिए कई सारे केमिकल्स इस्तेमाल होते हैं। ऐसे ऐसे केमिकल्स यहाँ पे इन फूड प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल हो रहे हैं जो chemical cream, shampoo, sunscreen, lotion, साबुन, इन सब चीज़ों में इस्तेमाल हो रहे हैं। ये बात खुद यहाँ पर एफएसएसआई ने मेंशन किया हुआ है। अब दोस्तों अगर कोई ऐसा केस निकल कर आता है जहाँ पर खाने पीने की चीज़ों के अंदर में कोई मिलावट कर रहा है, एक इंसान की जान से खिलवाड़ कर रहा है, तो यहाँ पर आता है सामने एक एक्ट जिसका नाम है आईपीसी। आईपीसी के सेक्शन 273 के तहत अगर कोई व्यक्ति खाने पीने की चीज़ों में मिलावट करता है तो उसके ऊपर हज़ार रुपए का जुर्माना या फिर छः महीने की जेल हो सकती है या फिर दोनों ही चीज़ें उसके ऊपर लगाया जा सकता है। अब दोस्तों नवंबर 2023 यानी पिछले साल की हम बात कर रहे हैं, आज से दो तीन महीने पहले की बात हो रही है। तो एक संसदीय की मतलब पार्लियामेंट की कमेटी थी, उन्होंने जुर्माने को बढ़ाने की बात की कि भाई ये जुर्माना कम है, एक हज़ार रुपये नहीं, इसको कम से कम पच्चीस हज़ार रुपये का जुर्माना कर दो। ये भी यहाँ पर एक प्रपोजल रखा गया। फिर उसके बाद 2021-22 में जो ये फूड रेगुलेशन एक्ट है 2006 का, जहाँ पर हम फूड को कंट्रोल करने का काम कर रहे हैं, भाई इसमें कोई गलत चीज़ तो नहीं हो रही है, इसको देखने का काम किया जाता है इस एक्ट के माध्यम से। तो दोस्तों इसी एक्ट के तहत केवल 2021-22 के अंदर एक लाख चवालीस हजार तीन सौ पैंतालीस सैंपल की जाँच की गई थी। और हैरान हो जाओगे कि इन सैंपल में से लगभग बत्तीस से तैंतीस हजार या कह सकते हो अगर हम राउंड ऑफ कर दें तो थर्टी थ्री थाउजेंड घटिया और सेहत के लिए असुरक्षित चीज़ें यहाँ पर मिली थी।
फिर उसके बाद 2021-22 में ही क्या होता है, लगभग बीस हज़ार के आसपास जो मामले हैं वो दर्ज किए जाते हैं, जिनके ऊपर जुर्माना लगाया जाता है कि वो कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ों के अंदर में मिलावट कर रहे थे। और इसमें से ही लगभग 671 मामले ऐसे हैं जहां पर आरोपियों को जेल तक भेजना पड़ा दोस्तों। जेल और जुर्माना दोनों की सजा की गई क्योंकि वो बड़े लेवल पर यहाँ पर इस तरीके की जो गलत एक्टिविटी है वो करते हुए पाए गए। क्लियर हो गया? तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन जो कि आजकल बहुत ही चर्चाओं में है, ये मैंने आपके साथ में शेयर की हुई है। अच्छा, एक चीज़ और, ये जो RHODAMINE-B है ये आखिरकार इतना ज़्यादा हार्मफुल है, इसकी चर्चाएं इतनी हो गई, पूरे देश भर में हो गई, तो ये आखिरकार इतना ज़्यादा खतरनाक है क्यों? रीज़न क्या है इसका? जो हमारे रिसर्चर्स हैं उन्होंने ये पाया कि जो ये केमिकल है जब एक किसी इंसानी शरीर के अंदर जाता है तो सीधा दिमाग के अंदर जो सेरेबलम टिश्यू है, स्पेशली हम इसकी बात कर रहे हैं इस वाले पोर्शन की, इस टिश्यू को डैमेज करना शुरू करता है। और इसको डैमेज करते करते दोस्तों जो हमारे ब्रेन स्टेम से इनको डैमेज करता है, और ब्रेन स्टेम सीधा हमारी रीढ़ की हड्डी स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ा हुआ है, इसको भी दोस्तों पूरी तरह से ये डैमेज कर देता है यह RHODAMINE-B. और इतना ही नहीं, एक इंसान के सेल्स के लिए, उसके टिश्यूज के लिए खतरनाक है। और ये और ज़्यादा हैजार्डस और ज़्यादा खतरनाक बन जाता है जब इसको हम खाने के साथ मिला दें। इससे CANCER हो सकता है, ट्यूमर हो सकता है, बॉडी में गांठें बन सकती हैं, और वही ट्यूमर, वही जो एबनॉर्मल सेल्स हैं, CANCER में आगे बदल सकते हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पर पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन है COTTON CANDY और RHODAMINE-B को लेकर।